हरिओम नमः शिवाय दोस्तों, स्वागत है आप सभी का मेरे YouTube channel N H creations में। दोस्तों, गणेश चतुर्थी आने वाली है और गणेश चतुर्थी भाद्र मास के शुक्ल पक्ष की चतुर्थी तिथि को मनाई जाती है। गणेश जी हमारे प्रथम पूज्य देवता हैं और शिव जी के गणों के अध्यक्ष होने के कारण इन्हें गणेश और गणाध्यक्ष भी कहा जाता है। यह सब हम सभी को पता है, परंतु भगवान श्री गणेश को मंगल मूर्ति भी कहा जाता है। मंगल मूर्ति यानी वो मूर्ति जो मंगल कार्य करने में परिपूर्ण है, जो सभी का मंगल करती है। लेकिन इनके अंगों के बारे में हर कोई नहीं जानता। इनके अंगों में हमें कुछ ना कुछ सीखने को मिलता है। इनके हर एक अंग हमें कुछ ना कुछ सिखाते हैं। आइए हम गणेश जी से अपने जीवन में सफलता का मार्ग खोजते हैं। गणेश जी का मस्तक, उनका उनका मस्तक काफ़ी बड़ा है। अंग विज्ञान के अनुसार बड़े सिर वाले व्यक्ति नेतृत्व करने में योग्य माने जाते हैं। इनकी बुद्धि कुशाग्र होती है। गणेश जी का बड़ा सर हमें यह ज्ञान देता है कि अपनी सोच को बड़ा बनाए रखें। अगर हम अपनी सोच को बड़ा बनाए रखते हैं तो हम बड़े कार्य करने में सक्षम हो जाते हैं। उनकी छोटी आंखें, छोटी गणेश जी की आंखें छोटी मानी जाती हैं। अंग विज्ञान के अनुसार छोटी आंखों वाले व्यक्ति चिंतनशील और गंभीर प्रकृति के होते हैं। गणेश जी की छोटी आंखें हमें यह ज्ञान देती हैं कि हर चीज़ को सूक्ष्मता से देख परख कर ही करना चाहिए। ऐसा करने वाला व्यक्ति कभी धोखा नहीं खा सकता, इसलिए हमें हर एक चीज़ को देख परख कर ही उसका निर्णय लेना चाहिए। आइए तीसरा ज्ञान लेते हैं। जी के लंबे कान, उनके सूप जैसे लंबे कान माने जाते हैं। गणेश जी के कान सूप जैसे लंबे और बड़े हैं, इसलिए इन्हें सूपकर्ण और गजकर्ण भी कहा जाता है। अंग विज्ञान के अनुसार लंबे कान वाले व्यक्ति भाग्यशाली और दीर्घायु होते हैं। गणेश जी के लंबे कानों का एक रहस्य यह भी है कि वह सभी की सुनते हैं और फिर अपनी बुद्धि और विवेक से निर्णय लेते हैं। बड़े कान हमेशा चौकन्ना रहने का भी संकेत देते हैं। गणेश जी के सूप जैसे कान यह भी शिक्षा देते हैं कि सूप बुरी चीज़ों को छांट कर अलग कर देता है। उसी तरह जो भी बुरी बातें आपके कान तक पहुंचती हैं उसे बाहर ही छोड़ दें तो अच्छा है, बुरी बातों को अंदर ना आने दें। अब हम गणेश जी की सूंड के बारे में आपको बताते हैं कि गणेश जी की सूंड हमें क्या ज्ञान देती है। गणेश जी की सूंड हमेशा हिलती डुलती रहती है, यानी वह हर पल सक्रिय रहती है।
वह हमें यह ज्ञान देती है कि जीवन में सदैव सक्रिय रहना चाहिए। जो व्यक्ति ऐसा करता है उसे कभी दुख और गरीबी का सामना नहीं करना पड़ता। शास्त्रों में गणेश जी की सूंड की भी दिशा का भी अलग-अलग महत्व बताया गया है। मान्यता है जो व्यक्ति सुख समृद्धि चाहता है उन्हें दाईं ओर की सूंड वाले गणेश जी को पूजना चाहिए। शत्रु को शत्रु को परास्त करने एवं ऐश्वर्य का पाने के लिए बाईं ओर के सूंड वाले गणेश जी की पूजा लाभप्रद है। आगे जानते हैं उनके बड़े उदर यानी पेट के बारे में। गणेश जी का पेट बहुत बड़ा है, इसलिए उन्हें लंबोदर भी कहा जाता है। लंबोदर होने के कारण यह भी है कि वे हर अच्छी और बुरी चीज़ को पचा जाते हैं और किसी भी बात का निर्णय सूझबूझ के साथ लेते हैं। अंग विज्ञान के अनुसार बड़ा उदर खुशहाली का प्रतीक माना जाता है। गणेश जी का बड़ा पेट हमें यह ज्ञान देता है कि भोजन के साथ ही साथ आप बातों को भी पचाना सीखें तो अच्छा है। जो व्यक्ति ऐसा कर लेता है वह हमेशा ही खुशहाल रहता है। इसलिए आपको भोजन के साथ बातों को भी पचाना आना चाहिए और अच्छी बातों को एकत्र करके रखना चाहिए। आगे जानते हैं उनके एक दंत के बारे में। एक दंत हमें क्या सिखाता है? बाल्यकाल में गणेश भगवान श्री गणेश का परशुराम से युद्ध हुआ था। इस युद्ध में परशुराम जी ने अपने फरसे से भगवान श्री गणेश का एक दंत काट दिया। इस समय से ही गणेश जी को एक दंत कहा जाने लगा। गणेश जी ने अपने टूटे हुए दांत को लेखनी बना लिया और इससे पूरा महाभारत ग्रंथ लिख डाला। यह गणेश जी की बुद्धिमत्ता का परिचय है। गणेश जी अपने टूटे हुए दांत से हमें यह सीख देते हैं कि चीज़ों का सदुपयोग हमें अच्छी तरीके से सूझबूझ से करना चाहिए। यही हमारे जीवन की सफलता का प्रतीक है। हमने गणेश जी की छह बातों के बारे में जाना और आइए हम अपने जीवन में गणेश जी की यह बातों को अपने जीवन में बैठा लें। इससे हमें सफलता ज़रूर मिलेगी। अगर आपको मेरी वीडियो ये अच्छी लगी हो, ये इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी हो तो आप सब्सक्राइब करके बेल आइकन बटन को ज़रूर दबाएं। धन्यवाद। हर हर महादेव।